Hello friends, four of wands divine tarot में मैं आदित्य सिंह आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम करने वाले हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग पे रीडिंग। हम देखने वाले हैं कि क्या कुछ चल रहा है उनके दिल दिमाग, उनकी ज़िंदगी में और क्या कुछ सोच रहे हैं वो आपके बारे में। मेरी तबीयत ख़राब है इसलिए 2 दिन से रीडिंग नहीं आ पाई। अभी भी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन क्योंकि आप लोगों को वेट रहता है और थोड़ा से यूट्यूब का भी रहता है कि उनको बहुत लंबे समय तक अगर डिसकंटिन्यू रहो तो चैनल ख़राब कर देते हैं और रीच, तो दोनों ही रीज़न है। तो रीडिंग बना रही हूँ, जितनी क्षमता है उतना कोशिश करूँगी बोलने की। चिल्ला नहीं सकती, माइक कनेक्ट है कि नहीं है मुझे नहीं पता। एनीवे स्टार्ट करते हैं। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, टैरो रीडिंग जो भी होती है एक वॉलेटाइल एनर्जी है जो कि टाइम के साथ साथ चेंज होती रहती है, तो कोई भी मेजर डिसीज़न आपको सिर्फ टैरो के बेसिस पर लेने की ज़रूरत नहीं है। अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है, इसे सिर्फ एक गाइडेंस के तौर पे देखना है। कलेक्टिव रीडिंग है तो इसमें बहुत सारे लोगों की एनर्जी पिक होगी, तो ज़रूरी नहीं सारे पॉइंट्स आपसे रेजोनेट करें, तो जितना रेजोनेट करता है उतना रखिए, बाकी को जाने दीजिए। timeless रीडिंग है, मेरी ऑलमोस्ट सभी रीडिंग timeless होती है, तो जब भी आपके सामने आएगी इसमें कोई ना कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा। तो मेरी कोई भी रीडिंग आप कभी भी देख सकते हो। पर्सनल रीडिंग के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, जहाँ पे नंबर है जिस पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। कॉल नहीं करना है, पिक नहीं होगी। और इसके अलावा आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, उसकी लिंक वहाँ पे दी हुई है। डीप ब्रीथ लीजिए, अपने डिवाइन से प्रे करिए कि आपके सवालों के आपको सही जवाब मिले। इसके बाद अपने पर्सन जिसको भी ध्यान में रखकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनका चेहरा अपने माइंड में लेकर आइए और उनका नाम दोहराते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। डीप ब्रीथ लीजिए अब। Please divine, please Baba ji, please divine, हमारे व्यूअर्स उनके पर्सन के बीच उनके रिश्ते में क्या चल रहा है, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। I need 5 cards Baba ji. हमारे व्यूअर्स और उनके पर्सन के बीच उनके रिश्ते में क्या चल रहा है, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। रिग्रेट, अफसोस है किसी बात का, शायद किसी ने किसी का प्यार खो दिया है इसलिए हम देख रहे थे, इसलिए क्योंकि अभी हमने 5 ऑफ कप्स का कार्ड देखा था।
Please divine, please बाबा जी, हमारे व्यूअर्स और उनके पर्सन के बीच उनके रिश्ते में क्या चल रहा है प्लीज़ बताइए। पास्ट लाइफ कनेक्शन, या तो पास्ट लाइफ कनेक्शन है या आप दोनों में से किसी एक को एटलीस्ट फील होता है या दोनों को फील होता है कि कोई ना कोई पुराना रिश्ता आपका ज़रूर है किसी पूर्व जन्म से। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स उनके पर्सन के बीच उनके रिश्ते में क्या चल रहा है प्लीज़ डिवाइन बताइए। बिट्रेयल, धोखा हुआ है कहीं पे, ठीक है, या किसी को लग रहा है कि धोखा हुआ है, रिग्रेट है तो बिट्रेयल तो है यहाँ पे। शायद किसी को प्यार करने का उसका प्यार ठुकराया गया या फिर किसी को किसी के प्यार की वैल्यू ना करने का। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन और व्यूअर्स के बीच क्या चल रहा है प्लीज़ बताइए। मिस you, missing energy है, मिसिंग एनर्जी है। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, व्यूअर्स उनके पर्सन के बीच उनके रिश्ते में क्या चल रहा है प्लीज़ डिवाइन बताइए। रिकंसिडर, दोबारा सोचने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, दोबारा विचार कर रहे हैं रिश्ते के बारे में, पॉजिटिव या निगेटिव बाद में देखेंगे। गुड लक, यह भी बीच में भी मुझे देखा था, हाईलाइट हुआ था काफ़ी। Good luck. चलिए हम ज़्यादा क्लैरिफायर नहीं लेंगे क्योंकि शायद बहुत लंबी रीडिंग में इतना बोल नहीं पाऊँगी। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन की ओवरऑल current feeling हमारे व्यूअर्स के लिए क्या है प्लीज़ डिवाइन बताइए। One second. Please divine, please Baba ji, हमारे व्यूअर्स के पर्सन की ओवरऑल current feeling क्या है, क्या कुछ चल रहा है उनके दिल दिमाग उनकी ज़िंदगी में, please divine. Final shuffle Baba ji, हमारे व्यूअर्स के पर्सन की ओवरऑल current feeling क्या है, क्या कुछ चल रहा है उनके दिल दिमाग उनकी ज़िंदगी में, प्लीज़ बताइए।
1 2 3, 3 कार्ड यहाँ पे मेजर कार्ड है 6 में से। ज़ोडिएक साइन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे Cancer, Scorpio, Pisces, yes Cancer, Scorpio, Pisces है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस है। एक्वेरियस की एनर्जी है यहाँ पे एंड स्कॉर्पियो की एनर्जी है। बाकी जेमिनाई और लिब्रा की एनर्जी यहाँ पे नहीं है, लेकिन बॉटम में अगर हम अंदर जाएंगे तो अभी देखेंगे तो वहाँ पे एनर्जी कहीं ना कहीं मिल ही जाएगी। Number 17, 19, 3, 31, 13 and 5, 4 number, 10 number यानी कि 1 नंबर और इसके अलावा 8 नंबर, ये नंबर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आप लोगों के लिए। बर्थ डेट हो सकती है या बर्थ मंथ हो सकते हैं, आपके पर्सन के स्पेशली ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। <clears throat> आपके पर्सन को कुछ उम्मीदें हैं, ठीक है, इनकी कुछ उम्मीद है कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा, वापस से सब चीज़ें सही हो जाएंगी। अभी इनकी ज़िंदगी में बहुत कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, काफ़ी कंपटीशन है इनका। हो सकता है ये किसी एग्ज़ाम की या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या कहीं किसी तरीके का कोई कंपटीशन ज़रूर है। लोगों के साथ हो सकता है, अपने नेबर्स के साथ हो सकता है, अपने साथ पढ़ने लिखने वाले लोगों के साथ हो सकता है, जो भी है, जो भी उनकी उम्र हो उसके हिसाब से कहीं कंपटीशन है बहुत ज़्यादा, ठीक है, राइवलरी है यहाँ पर, लड़ाई झगड़े हैं, फाइट्स हैं। बट इन्हें ऐसा लगता है कि एक दिन सब कुछ सही हो जाएगा। इन्हें उम्मीद है इस बात की कि कोई अपॉर्चुनिटी ये ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ से इन्हें अपॉर्चुनिटी मिले, जिसको ये ग्रैब करें, जिससे कि इनकी ज़िंदगी में फाइनेंसेस आ जाए, ठीक है, जिससे इनकी ज़िंदगी में हर तरीके की हैप्पीनेस आ जाए। क्योंकि कहीं ना कहीं मटेरियलिस्टिक अप्रोच है एक इनकी कि जिस दिन इनकी ज़िंदगी में फाइनेंस आ जाएगा, सब चीज़ें सही हो जाएंगी, उस दिन क्या होगा कि इनकी ज़िंदगी में 10 सन आ जाएगा। मतलब ये अपनी ज़िंदगी में वो सब कुछ पा सकेंगे जो ये चाहते हैं, क्योंकि पैसा होगा तो ये सब कुछ अपनी ज़िंदगी में ले आएंगे। 10 सन इनकी ज़िंदगी में आ जाएगा अगर इन्हें एक फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, कोई बिजनेस के रिगार्डिंग या कोई जॉब के रिगार्डिंग। फिर इनकी ज़िंदगी में सेलिब्रेशन आएगा, या हो सकता है कोई सेलिब्रेशन आज हो भी, शादी वादी अटेंड कर रहे हो, ऐसा भी कुछ है। इसके अलावा इन्हें ऐसा लगता है कि किसी चीज़ की कुछ है जिसे वो एंड करना चाहते हैं कि एक दिन, मतलब ये मन के माइंड में है कि जो भी बुरा समय चल रहा है, जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, ये एंड हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा और एक अच्छा समय स्टार्ट होगा।
जो अंधेरी रात चल रही है ये ख़त्म हो जाएगी और एक रोशनी, एक उजाला यहाँ पे सूरज ज़रूर चमकेगा, इनको ऐसा लगता है, इनको ये उम्मीद है, ठीक है। फ़िलहाल इनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, पैसे को लेकर हो सकता है, रिश्ते को लेकर हो सकता है, शादी ब्याह को लेकर के हो सकता है, दोस्तों के साथ हो सकता है, बट इन्हें फ़िलहाल अभी यही लग रहा है कि ये सारे कॉन्फ्लिक्ट ये तब सब सही हो जाएंगे जब इन्हें एक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी और उनकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा हो जाएगा। ये अपनी जहाँ तक उम्मीद है ये अपना पहले बेस मजबूत करना चाहते हैं। इनकी अभी जिन लोगों को भी देख रहे हो ये लोग फाइनेंशियली अबंडेंट नहीं होंगे, ठीक है, फाइनेंशियली अबंडेंट नहीं है आपके पर्सन, इनकी ज़िंदगी में फाइनेंसेस की कमी है और इनका इरादा है कि जिस दिन ये अपनी फाइनेंशियली अबंडेंट हो जाएंगे, हर तरीके से अपने पैरों के नीचे की ज़मीन मजबूत कर लेंगे, उस दिन अपनी ज़िंदगी की एक पैशनेट न्यू शुरुआत करेंगे और जिसे भी चाहते हैं उसे अपना प्यार भरा कप ऑफर करेंगे, ठीक है। किसी के लिए फिजिकल अट्रैक्शन इनके अंदर हो सकता है या अट्रैक्शन हो सकता है एटलीस्ट इनका, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कोई है जो इनके माइंड में चलता है, जो जिसका एक पावर पोजीशन बहुत अच्छी है, मतलब अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है उस इंसान जिसके लिए भी अट्रैक्टेड है, क्योंकि क्वीन ऑफ वैंड्स की एनर्जी है। या ये खुद इनकी भी एनर्जी हो सकती है कि जिस दिन ये इस तरीके के हो जाएंगे ना, उस दिन इनके पास पैसा, पावर, पोजीशन सब कुछ होगा, ठीक है, हर तरीके की लग्जरी, हर तरीके का सब कुछ होगा। और दूसरी चीज़ कुछ लोगों के लिए यहाँ पे एक पर्सन भी हो सकता है जिसके बारे में ये सोच रहे हैं, जिसके बारे में जिसका हो सकता है बहुत अच्छा जॉब हो या अच्छी प्रोफाइल पे वो काम कर रहे हो, ये भी चीज़ हो सकती है। तो वहाँ पे इनको ये लग रहा है कि जैसे ही वो चीज़ें हो जाएंगी तो उस इंसान को ये अपनी तरफ से अप्रोच करेंगे, उसकी तरफ प्यार भरा कप लेकर के जाएंगे <coughs> और एक केयर फ्री होकर के एक न्यू बिगिनिंग अपनी ज़िंदगी की करेंगे। <coughs> ये अपनी ज़िंदगी में वो हर चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे इनकी ज़िंदगी में ये सब चीज़ें हो जाएं, ठीक है। अपनी ज़िंदगी में जो भी तकलीफ़ चल रही है वो तकलीफ़ ख़त्म हो जाए और ये अपनी ज़िंदगी की एक शुरुआत वैसी कर सकें जैसी ये करना चाहते हैं। उसके लिए साम दाम दंड भेद ये जो कुछ अपना सकते हैं वो सब अपनाने की कोशिश कर रहे हैं, चीज़ों को सही करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। इसके लिए ये स्पिरिचुअली अवेकन होना चाहते हैं, स्पिरिचुअली भी अवेकन होना चाहते हैं, मतलब डिवाइन से भी कनेक्ट होना चाहते हैं और हर तरीके की साम दाम दंड भेद, जैसे मैंने बोला कि तक कैसे न कैसे पैसा भी हो, चारों एलिमेंट अपनी ज़िंदगी में अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं। पैसा भी हो, प्यार भी हो, मतलब इमोशंस भी हो, पावर भी हो, ठीक है, एक फायर एनर्जी एंथुसियाज्म भी हो, सब कुछ हो इनके पास, ठीक है। और इसके साथ साथ इन्हें स्पिरिचुअल नॉलेज भी हो, डिवाइन की ब्लेसिंग्स भी हो, ज़मीन से जुड़े हुए भी हो, कहीं ना कहीं इनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हो रही है, ये भी कह सकते हो।
रिग्रेट है इन्हें, स्लीपलेस नाइट है इन्हें, इनकी बहुत ज़्यादा। हो सकता है किसी ऐसे इंसान के बारे में जिसे क्वीन ऑफ वैंड्स इसके बारे में सोच रहे हैं, उस इंसान को इन्होंने खो दिया है और वो इंसान अब सेल्फ लव की कंडीशन में आ गया है, तो इसलिए ये उसकी तरफ अट्रैक्टेड है, लेकिन ये उसकी तरफ अभी बढ़ नहीं रहे हैं। इनको स्लीपलेस नाइट है कि कब इनकी ज़िंदगी में ये वो हर प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी खुद को इस लायक बना सकें ताकि उस इंसान की तरफ बढ़ सकें, लेकिन फ़िलहाल ऐसा नहीं हो रहा है। तो इस वजह से इनको क्या हो रहा है कि इनको बेचैनी हो रही है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, इनकी स्लीपलेस नाइट है, इनको नींद नहीं आ रही है। यहाँ पे ये एनर्जी है, वेटिंग एनर्जी है, किसी का वेट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, फाइनेंसेस के आने का भी वेट कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। लड़ाई झगड़े कॉन्फ्लिक्ट हैं उसको ख़त्म करना चाहते हैं, चीज़ों को बैलेंस आउट करना चाहते हैं। इनके अंदर फायर एनर्जी बहुत ज़्यादा है, ईगो भी बहुत ज़्यादा है। हो सकता है ईगो की वजह से किसी की तरफ अपने आप से रीच आउट नहीं करना चाहते, या फिर किसी इंसान की पोजीशन, जैसे बोला कि क्वीन ऑफ वेंट्स है, किसी की पावर पोजीशन ज़्यादा हो सकती है, इनकी अभी उतनी नहीं है, तो इनको लो फील होता है, इसलिए भी ये खुद को रोक रहे हैं। यहाँ पे ये भी एनर्जी है, कुछ लोगों के लिए होगी, सबके लिए नहीं होगी। एरीज हो सकते हैं आपके पर्सन, और ये ईगो की वजह से और अपने थोड़े से अहम की वजह से नहीं आना चाहते आपकी तरफ, खुद से रीच आउट नहीं कर रहे। विर्गो कन्या राशि हो सकते हैं, ये अपनी गलतियों को रियलाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है पास्ट में इनकी एनर्जी ऐसी रही हो जहाँ ये बहुत ईगोइस्टिक रहे हों, तो अब ये अपनी गलती को सुधारने के मूड में है, ये देख रहे हैं किसकी गलती है, ठीक है। डे ड्रीमिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, मैं ऐसा कर लूँ, मैं वैसा कर लूँ, मैं ऐसा कर लेता, मैं वैसा कर लेता, ये भी चीज़ है। ऑप्शंस देख रहे हैं बहुत ज़्यादा, चीज़ों को बैलेंस आउट करना चाहते हैं, ठीक है। वेटिंग एनर्जी है इनकी बहुत ज़्यादा, स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, बहुत स्टॉक कर रहे हैं। सभी साइन यहाँ पे आ गए हैं, ठीक है। किस क्लास को हम किसको करें कार्ड को क्लैरिफाई, डेथ को क्लैरिफाई कर लें, एक कार्ड ही क्लैरिफाई करेंगे। Please divine, please Baba ji death को क्लैरिफाई कर दीजिए। डेथ यहाँ पर क्यों हूँ, फाइनल शफल बाबा जी डेथ को क्लैरिफाई कर दीजिए, डेथ यहाँ पे क्यों है। इनका यही है कि किस्मत के पहिए के घूमने का इंतज़ार कर रहे हैं। मैंने पहले ही जो बता दिया वही सेम चीज़ है। ये चाहते हैं कि किस्मत का पहिया एक दिन ज़रूर बदलेगा और एक दिन ये सब कुछ जो बुरी चीज़ें हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, इनके ज़िंदगी में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आएगी, फिर ये अपनी ज़िंदगी की एक पैशनेट शुरुआत करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ है अभी इनको, तो अभी अपने फाइनेंसेस, अपने कैरियर पे ध्यान दे रहे हैं। इनको पता है कि एक दिन ऐसा होगा जब सारा बुरा समय, ये कंपटीशन, ये संघर्ष का जो समय है ये ख़त्म हो जाएगा और अपनी ज़िंदगी में एक अच्छा सुकून भरा, एक लग्जरी भरा समय भी ज़रूर आएगा।
चलिए अब हम देखते हैं कि उनकी एनर्जी आपको लेकर के क्या है। अपने पर्सन का नाम दोहराइए, फोकस करिए उनके ऊपर। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन की current feeling हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। फाइनल शफल बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन की current feeling हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। टावर वाली एनर्जी है, ठीक है, वेटिंग एनर्जी है, कॉन्फ्लिक्ट, लड़ाई झगड़े हैं, रोक रहे हैं। अभी फ़िलहाल ये आपको ऑफ़र नहीं कर सकते, ठीक है। इनका इरादा आपको ऑफ़र करने का है, लेकिन अभी ऑफ़र ये नहीं कर सकते क्योंकि शायद परिस्थितियाँ उस हिसाब से नहीं हैं अभी। तो अभी अभी आपकी यादों से भागते हुए नज़र आ रहे हैं। एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी आज बहुत ज़्यादा है। कॉन्फ्लिक्ट, लड़ाई झगड़े जो भी हैं, ये वहाँ पे उन पे ज़्यादा इनका फोकस है और वहाँ पे ये रहना चाहते हैं, ठीक है। अभी बाकी और क्लैरिफाई करेंगे तो और बताएंगे। अभी ये उन पे फोकस कर रहे हैं, वहाँ पे कंपटीशन जो भी है, अगर ये कोई एग्ज़ाम वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उनका पूरा फोकस उस चीज़ पे है। और ये फाइनेंसेस के आने का वेट कर रहे हैं। कहीं किसी तरीके का ऑफिस में किसी तरीके का कंपटीशन है किसी के साथ, या एक जॉब का कोई एग्ज़ाम वगैरह दिया है वहाँ पे कंपटीशन है, किसी भी तरीके का हो सकता है। और जहाँ से फिर इनका रास्ता जाता है कि जहाँ से इन्हें पैसा आएगा, फाइनेंसेस आएगा, ठीक है। अगर सपोज जॉब लग जाएगी तो पैसा आने लग जाएगा, बिजनेस में राइवलरी है तो वहाँ जीत जाएंगे तो वहाँ से पैसा आएगा। तो इस तरीके की इनकी एनर्जी है, ये वेट कर रहे हैं पैसों के आने का। The hermit energy है, ये सेल्फ एनालिसिस कर रहे हैं अपनी, देखना चाहते हैं कि इनकी गलती है क्या, कि सामने वाले की गलती है, और जो भी कल्प्रिट है ये उसको दंड देना चाहते हैं, जो सही है ये उसकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। तो फिलहाल ये दोषी ढूंढ रहे हैं, अपने अंदर भी सेल्फ एवेल्यूएशन कर रहे हैं कि मैं गलत हूँ क्या, मैंने गलत किया क्या। बट यहाँ पे टावर की एनर्जी है, ठीक है। इन्हें फ़िलहाल ऐसा लग रहा है आपके साथ चीज़ें ख़त्म हो गई हैं या ख़त्म करनी पड़ेंगी। पानी तो कितना ख़राब लग रहा है, कड़वा लग रहा है एकदम से। चलिए हम क्लैरिफाई कर लेते हैं। Please divine knight of pentacle को क्लैरिफाई करिए, please divine. Final shuffle Baba ji, knight of pentacle को क्लैरिफाई कर दीजिए।
सेम, ये पहले सक्सेस चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में। अभी फ़िलहाल इनकी दूरी ये है कि इन्होंने रिश्ता आपसे ख़त्म किया हुआ है, एक दूरी बनाई हुई है, क्योंकि इनका पूरा इरादा अभी अपनी सक्सेस पे है। पहले ये सक्सेसफुल बनेंगे, उसके बाद ये अपने प्यार की तरफ बढ़ेंगे। जिस इंसान से प्यार करते हैं, अगर आपसे प्यार करते हैं, इनका ट्रू लव है, आपको फील करता है, आपकी गट फीलिंग कहती है कि आपकी सोल कनेक्शन है, तो ये आपकी तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि आपके पर्सन आपको अपना पास्ट लाइफ कनेक्शन मानते हैं, ठीक है। सेवन ऑफ वैंड्स को क्लैरिफाई करिए डिवाइन, सेवन ऑफ वैंड्स को क्लैरिफाई करिए। Final shuffle, seven of wands को क्लैरिफाई करिए। क्लैरिटी, बहुत बेचैनी है, ये जीतना चाहते हैं, ठीक है, ये जीतना चाहते हैं, क्लैरिटी चाहते हैं। तो अभी फ़िलहाल ये आपसे एक दूरी बना रहे हैं, बट इनको बहुत ज़्यादा बेचैनी है। इन्होंने अपनी सक्सेस के लिए आपसे एक दूरी बनाई हुई है, अपनी कैरियर में, अपने फाइनेंसेस में सक्सेसफुल होने के लिए आपसे दूरी बनाई है, अपनी जीत के लिए दूरी बनाई है, लेकिन इनको डर लग रहा है आपको खो देने का, ठीक है। इन्हें ऐसा लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये दूरी कहीं आपको परमानेंटली इनसे दूर ना करे, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय लग रहा है या बहुत समय हो गया है आपको इंतज़ार करते करते, तो अब इनसे क्या हो रहा है, इन्हें बहुत बेचैनी हो रही है। ये आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं कि ये आपके साथ रहेंगे कि नहीं रहेंगे। आपसे क्लैरिटी लेना चाहते हैं कि क्या तब तक आप इनके साथ बने रहोगे, इनका इंतज़ार करोगे जब तक ये बन नहीं जाते उस लायक, और ये सब चीज़ें, क्योंकि इनकी तरफ से चीज़ें जल्दी नहीं हो रही हैं इनके चाहने के बाद भी, तो इस वजह से इनको बहुत स्लीपलेस हो रहा है सब कुछ, बहुत नेगेटिविटी इनको हो रही है और बहुत ज़्यादा इनको डर लग रहा है अंदर से, क्योंकि इन्होंने एक दूरी बनाई है और शायद आपको सही रीज़न नहीं बताया, रीज़न कुछ और बताया होगा। लेकिन यहाँ पे एनर्जी अब ये हो रही है कि अब ये ना तो आपको क्लैरिटी दे पा रहे हैं और ना ही आपसे क्लैरिटी ले पा रहे हैं कि आपको इनका इंतज़ार करना है कि नहीं। हो सकता है इन्होंने आपको बोला ही ऐसे ना हो, बोला ही इस तरह से हो कि तुम हमारा इंतज़ार मत करो या कुछ भी ऊटपटांग बोल दिया हो। अब इन्हें आपको खो देने का डर लग रहा है क्योंकि चीज़ें जल्दी वर्कआउट हो नहीं रही, तो अब इन्हें बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, ठीक है। स्लीपलेस नाइट है इनकी, नींदें इनको आ नहीं रही रात को। फाइव ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई करिए डिवाइन, फाइव ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई करिए। सक्सेस साइकिल को कंप्लीट करना चाहते हैं ये, ठीक है। अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को दे रहे हैं तो ये कंपटीशन को क्लियर करना चाहते हैं। अगर कहीं फॉरेन वगैरह में जॉब वॉब के लिए अप्लाई किया था तो वहाँ के लिए भी इनका चाह रहे हैं कि सारी चीज़ें सही हो जाएं। हो सकता है वहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो, चाहे वीज़ा वगैरह को लेकर के हो, पासपोर्ट को लेकर हो, या फिर जॉब अपॉर्चुनिटी वहाँ पे कितनी है, क्या है, किस फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो उससे रिगार्डिंग कहीं ना कहीं तो कंपटीशन बहुत है और अब ये कंप्लीशन चाहते हैं यहाँ पे, ठीक है।
ये सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा टाइम भी स्पेंड कर रहे हैं। अगर आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हैं तो ये आपके पास आना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन शायद घर में किसी तरीके का विरोध हो सकता है या कहीं भी किसी तरीके का ऐसा है जो लोग इनको नहीं आने दे सकते, आ रहे हैं, दे रहे हैं, जिस वजह से इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, ठीक है। ये हो सकता है अगर आप लोग दूर दूर रहते हैं, अलग अलग शहरों में रहते हैं, तो इनका इरादा है आपके पास आने का, लेकिन उनके फैमिली मेम्बर्स कंपटीशन ये भी हो सकता है कि एक तरफ फैमिली है, एक तरफ आप हो, ठीक है। अब फैमिली सबके लिए अलग अलग हो सकती है। जो लोग मैरिड पर्सन से डील कर रहे हो ये उनके हस्बैंड वाइफ है, उनके बच्चे हो सकते हैं, पर जो लोग मैरिड नहीं हैं उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, भाई बहन हो सकते हैं, तो वो लोग नहीं आने दे रहे, तो उनके साथ आपका कंपटीशन है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ है और ये कंप्लीशन चाहते हैं और ये शायद तभी ऐसा कर सकते हैं जब ये सक्सेसफुल हो जाए अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि जब तक सक्सेसफुल नहीं है उनके ऊपर डिपेंडेंट है, या उन्हें उनके हिसाब से चलना पड़ेगा, और यही चीज़ इनके अंदर डर पैदा कर रही है। थ्री ऑफ wands को क्लैरिफाई करिए डिवाइन, थ्री ऑफ wands को क्लैरिफाई करिए। Regret, third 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 third, ठीक है। थर्ड पार्टी सिचुएशन यहाँ पे हो सकती है। सेलिब्रेशन ये अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं, पैसों के आने का वेट कर रहे हैं, बट इनको ऐसा लग रहा है कि दो चीज़ें, एक तरफ तो इन्हें ऐसा लग रहा है कि शायद आपका प्यार इन्होंने खो दिया और अब आप शायद किसी और के साथ में अपनी ज़िंदगी मज़े से काट रहे हो, ठीक है, और आपके साथ इनका रिश्ता पूरी तरीके से आपने ख़त्म कर दिया है, तो वो चीज़ इनके अंदर रिग्रेट लेके आ रही है, डर लग रहा है। इन्हें लग रहा है कि इन्होंने पास्ट में जो भी आपसे दूरी बनाने का तरीका अपनाया वो तरीका सही नहीं था, ठीक है, तो उन्हें उस बात का अफसोस हो रहा है। दूसरी तरफ यहाँ पे क्योंकि इनकी तरफ से बहुत डिले हुआ है, बहुत ज़्यादा ये इनका वेट ही बहुत लंबा इन्होंने कराया है, तो जिसकी वजह से आपका प्यार जो है अब आपने शो ऑफ करना बंद कर दिया, आपने एक दूरी बना ली है और आप इन्हें ऐसा लग रहा है कि अब शायद इन्होंने आपको खो दिया, अब इन्हें शायद कभी सेलिब्रेशन आपके साथ करने नहीं मिलेगा, ठीक है। ये है इनकी एनर्जी। तो इस बात का इनको रिग्रेट हो रहा है कि इन्होंने आपसे दूरी बनाई है और उसकी वजह से एक बहुत लंबा समय हो गया है, इस वजह से इन्हें तकलीफ़ हो रही है बहुत ज़्यादा। The hermit को क्लैरिफाई करिए, the hermit को क्लैरिफाई करिए divine, final shuffle, the hermit को क्लैरिफाई करिए। सेल्फ रियलाइजेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, चीज़ों को हील करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं अटके हैं सिचुएशन में, ठीक है, गलती ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, स्टक है ये बहुत ज़्यादा, ठीक है, कहीं भी किसी भी सिचुएशन में अटके हुए हैं जहाँ से ये अपने बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और ये वहाँ से निकलना चाहते हैं। तो अपने अंदर की गलतियाँ हो सकता है, इनके कुछ मिथ, इनके कुछ ऐसे विचार हो सकते हैं जिसमें की वजह से इन्होंने आपसे रिश्ता ख़राब किया हो और अभी अपनी गलतियों को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, चीज़ों में हीलिंग लाना चाहते हैं, सब कुछ सही करना चाहते हैं, बैलेंस करना चाहते हैं।
सब कुछ आप लोगों के बीच में ऐसे लग रहा है जैसे ख़त्म हो गया है, ठीक है। आपके पर्सन आपसे या तो मैरिड है, ठीक है, तो इन्हें मैरिज टूटती हुई नज़र आ रही है, या मैरिज का सपना था तो सपना टूटता हुआ नज़र आ रहा है। किसी तरीके का ट्रैवल ये प्लान कर रहे हैं, कहीं जाना चाहते हैं, आना चाहते हैं, हो सकता है आपके पास आना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं कुछ ऐसा है जहाँ इनके हाथ में कुछ नहीं है। इन्हें ऐसा लग रहा है कि चीज़ें उस हिसाब से नहीं हो रही हैं जैसे ये चाहते हैं, बट प्लानिंग ये कर रहे हैं यहाँ पे, ऐसा है। शक हो सकता है कि इन्हें आप पे शक हो रहा है। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि इनको ऐसा लग रहा है क्योंकि अब आप नॉर्मल तरीके से रह रहे हो, नॉर्मल बिहेव कर रहे हो, तो इनको क्या लग रहा है कि शायद अब आपकी ज़िंदगी में कोई और आ गया है, आपका प्यार इन्होंने खो दिया है और अब आप अपनी ज़िंदगी में खुश हो, ठीक है, ये चीज़ है। गुस्सा भी है, जलन भी है, बेचैनी भी है, क्योंकि ये बहुत जल्दी आपकी तरफ आना चाहते हैं और चीज़ें इनके हिसाब से हो नहीं रही, तो इनको थोड़ी सी चिढ़ और फ्रस्ट्रेशन भी हो रहा है। इन्हें ऐसा लगता है जैसे इन्होंने अपनी किसी खास इंसान को खो दिया है, बेहद खास इंसान को खो दिया है। हो सकता है शक एक वजह रही हो आप लोगों के बीच में। ये ब्लाइंड फोल्डेड है, इनको समझ नहीं आ रहा है, इतने हेल्पलेस है नहीं, इन्होंने खुद ही अपने आसपास बाउंड्री क्रिएट की हुई है एक इमेजिनरी, और इन्हें ऐसा लगता है कि जैसे शायद सब ख़त्म हो गया है। एक्चुअली ख़त्म हुआ नहीं है, बट ये पता नहीं क्यों इनके माइंड में ऐसा है कि शायद सब कुछ ख़त्म हो गया है। फ्रेश न्यू बिगिनिंग ये करना चाहते हैं, एक पैशनेट न्यू बिगिनिंग आपके साथ में करना चाहते हैं, आपको अपने घर में रखना चाहते हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं, आपके साथ कहीं कोई लीगल मैटर है तो वहाँ से निकल के आपके पास आना चाहते हैं, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे में जाके आपको मांग रहे हैं दुआ में, ये भी चीज़ है। ओवर थिंकिंग चल रही है, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, किसी तरीके की प्लानिंग कर रहे हैं, घर से बाहर निकलने की प्लानिंग कर रहे हैं, यहाँ पे ये चीज़ भी है। भूल नहीं पा रहे हैं ये आपको, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा डीप रूटेड इनके दिल दिमाग में बैठे हुए हो। अच्छा है बुरा है जो भी इन्होंने अपने मन में भर के रखा हुआ है उसे ये भूल नहीं पा रहे, अपने इमोशंस को जाहिर नहीं कर रहे, सब कुछ अपने अंदर ही रख रहे हैं। आपको ऐसे देख रहे हैं कि अब आप पहले बहुत मदरली केयरिंग इंसान थे, लेकिन अब आप सेल्फ सेंटर्ड हो गए हो। अब आप अपनी हर चीज़, अपने इमोशंस को अपने तक सीमित रख रहे हो और आप अपने फाइनेंसेस पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हो, इनके ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हो। ये आपको ऐसे देखते हैं कि सब कुछ आपको पैतृक तौर पे मिला हुआ है, ठीक है। पैतृक तौर पे आपको बहुत कुछ है अपनी ज़िंदगी में जो मिला हुआ है ऑलरेडी। अपने इमोशंस को कंट्रोल करना चाहते हैं, अपने इमोशंस को ऐसा जैसे दिखाना नहीं चाहते अभी। ये आपको प्रपोज़ करना चाहते हैं बट आपसे क्लैरिटी भी चाहते हैं, ठीक है। 1-1 की एनर्जी एकदम से आई। इनके पास ऑप्शन है आपके अलावा भी, और ये उनमें कंफ्यूज हैं कि इन्हें क्या चुनना चाहिए पहले, क्या मतलब बाद में। इन्हें इनके पास आपके अलावा भी ऑप्शंस हैं, तो इनके मन में यही सब चल रहा है फ़िलहाल।
चलिए अब हम देख लेते हैं कि डिवाइन की नज़र में आपका रिश्ता कैसा है। प्लीज़ डिवाइन प्लीज़, रीडिंग अगर रेजोनेट हुई है तो फटाक से एक लाइक चिपका दो और कमेंट में लिखो जो लिखना चाहो लिख दो, सरेंडर टू डिवाइन लिख दो। प्लीज़ डिवाइन प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स और उनके पर्सन के बीच के रिश्ते के रिगार्डिंग आप क्या कहना चाहते हो प्लीज़ बताइए। I need only one card. Movement, choices and decision, deception and envy की एनर्जी है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हो सकते हैं जो या तो आप डील ही पूरा गलत आदमी से कर रहे हो, या फिर यहाँ पे एनर्जी है कि मतलब आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके पास्ट लाइफ की किसी उसकी वजह से आए हैं, क्योंकि 7 नंबर केतु का होता है, केतु पास्ट लाइफ को दिखाता है। जो लोग आपकी ज़िंदगी में आए हैं वो नहीं चाहते आपका रिश्ता होने, ठीक है। तो वो ऐसे लोग कोई धोखा क्रिएट कर सकते हैं, किसी तरीके का कुछ जाल बिछा सकते हैं आप लोगों के बीच में, ठीक है। और मूवमेंट, चॉइसेस एंड डिसीजन, इस वक्त टाइम है आपको अपनी ज़िंदगी में अपने मूवमेंट को अपने डिसाइड करने का, ठीक है, चॉइस बनाने का, डिसीजन लेने का, ठीक है, और उस तरफ मूव करने का। डिसीजन लेने के बाद इस वक्त आपके पास है तो बहुत सोच समझ के निर्णय आपको लेने की ज़रूरत है। कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ऐसे हो सकते हैं जो आपको धोखा दे सकते हैं और वो नहीं चाहते कि आप लोग एक दूसरे के साथ में रहें, तो ऐसे लोगों से आपको बच के रहने की ज़रूरत है। चलिए अब हम मैसेज निकाल लेते हैं, उसके साथ ही हम रीडिंग को वाइंड अप करेंगे divine guidance के साथ। Please divine please Baba ji, I need only 5 cards. हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं प्लीज़ बताइए। प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं प्लीज़ बताइए। I am stalking you, yes, ये आपको स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। प्लीज़ डिवाइन प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं प्लीज़ बताइए। Trust me there is no third party, ये आपको विश्वास दिलाना चाहते हैं कि अब कोई थर्ड पार्टी नहीं है आप लोगों के बीच में। प्लीज़ डिवाइन प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं प्लीज़ बताइए। My family is not ready for our marriage and I can't go against my family, sorry. Yes, मैंने पहले भी बोला कि फैमिली हो सकती है, एक तरफ फैमिली हो एक तरफ आप हो, तो इनकी फैमिली आपके साथ रिश्ते के लिए, मैरिज के लिए जो है रेडी नहीं है, तो ये अपनी फैमिली के अगेंस्ट नहीं जा सकते, तो उसके लिए आपको सॉरी बोल रहे हैं। प्लीज़ डिवाइन प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं प्लीज़ बताइए। I am not happy without you, but ये आपके बगैर खुश नहीं है, ठीक है, ये आपके बगैर खुश नहीं है। ये फैमिली की बात मान तो रहे हैं लेकिन ये खुश नहीं है। Last but not least please divine, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स से क्या कहना चाहते हैं प्लीज़ बताइए। Your children are an issue for my family. Yes, ये उन लोगों के लिए होगा जहां आपके बच्चे हैं और आपके पर्सन की फैमिली को नहीं पसंद है वो, ठीक है, तो ये एक इशू है।
शायद इसी वजह से आपके आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं, सिंगल हैं आप, सिंगल पेरेंट हैं, तो इस वजह से आपके पर्सन की फैमिली नहीं चाहती है आपके बच्चों को, ठीक है। I don't like you, इन्होंने बॉटम में लिखा I don't like you, क्यों लिखा? Please divine I don't like you को क्लैरिफाई कर दीजिए। Final shuffle Baba ji, I don't like you को क्लैरिफाई कर दीजिए, क्यों आया I don't like you? अच्छा, ईगो है, आपने रिश्ते को अपनी तरफ से ख़त्म कर दिया है, टावर लाया हुआ है, इस वजह से इन्हें गुस्सा आ रहा है, इनकी ईगो बहुत ज़्यादा है, इनकी आपने इनकी ईगो को ट्रिगर किया है, तो इस वजह से ये अपनी कमांड रिश्ते पे रखना चाहते हैं। बट शायद अब आप सेल्फ लव, आप क्वीन ऑफ वेंड्स की कंडीशन में आ गए हो। तो आप पहले क्वीन ऑफ पेंटिकल हुआ करते थे जो बहुत मदरली केयरिंग था, लेकिन अब आप सेल्फ लव की कंडीशन में, आप पहले खुद को प्रायोरिटी देते हो, बाद में इन्हें दे रहे हो, जो बात इनको पसंद नहीं आ रही, ठीक है। तो बेशक इन्होंने गलती की है, बट ये ईगोइस्टिक इंसान हो सकते हैं, तो इन्हें अभी भी अपनी गलती नज़र नहीं आ रही। ये यही देख रहे हैं कि आप गलत तरीके से ओवर रिएक्ट कर रहे हो, ठीक है, इसलिए ये आपसे कह रहे हैं I don't like you, because ये आपका ईगोइस्टिक बिहेवियर नहीं पसंद कर रहे हैं। चलिए हम देखते हैं कि गाइडेंस आपके लिए क्या है। अपने डिवाइन से प्रे करो कि आपके सही सवालों का जवाब मिले, सही जवाब मिले आपके सवाल का। प्लीज़ डिवाइन हमारे व्यूअर्स के लिए आपकी गाइडेंस क्या है, प्लीज़ डिवाइन हमें बताइए। फाइनल शफल बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के लिए आपकी गाइडेंस क्या है, प्लीज़ बताइए। Take some time out of your usual life and spend it on solitude. हो सकता है इस वक्त आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा कलेश है, ठीक है, बहुत तकलीफ़ है, मेंटल स्ट्रेस आपको बहुत ज़्यादा है, तो डिवाइन आपको बोल रहे हैं कि कुछ समय लो अपने लिए, एक फ्री स्पेस लो अपने लिए, अपनी नॉर्मल रूटीन लाइफ से अलग हटके, और आप इसको एक सॉलिट्यूड मतलब एकांत में गुजारो, ठीक है। कुछ बुक्स पढ़ो, कोई होली म्यूज़िक सुनो, मेडिटेशन करो, मतलब अकेले रहो, ठीक है। एकांत में रह कर के सेल्फ रियलाइजेशन करो, शांत हो, पुरानी चीज़ों को भूलने की कोशिश करो, ठीक है। तो ये टाइम है इन सब चीज़ों को करने का, जो आपको हील होने में बहुत मदद करेगा। तो ये थी हमारी आज की रीडिंग। उम्मीद है आपसे रेजोनेट की होगी, गाइडेंस मिली होगी। अगर रेजोनेट किया, गाइडेंस मिली तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then bye bye, take care, stay positive, stay happy, love you all.